सो हे गाइस, CryptoFire के एक और फ्रेश वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम लोग eCash के बारे में अगेन से जानने वाले हैं और इसके टेक्निकल चार्ट एनालिसिस को शॉर्ट में देखने वाले हैं कि यहाँ पे क्या मूवमेंट बन सकती है। तो सबसे पहले कोई डेटा का डिस्कशन करना नहीं है, हम लोग डायरेक्ट टेक्निकल चार्ट एनालिसिस वाले पार्ट पे आएंगे और वहाँ पे हम लोग चेक कर लेंगे कि ये मार्केट में अभी कौन से मूवमेंट के चांसेस हैं। तो सबसे पहले जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे अभी जो है अनएक्सपेक्टेड कल गिरावट आपको देखने को मिल गई, लगभग 30 टू 35% की गिरावट आपको देखने को मिली और अभी मार्केट आपको 45.33% अपसाइड की मूव भी शो कर रहा है। बट देखिए मार्केट ऊपर से गिरने टाइम जितना गिरता है, अगर नीचे से उतना पंप देखे दिखेगा फिर भी मार्केट उसकी बराबरी नहीं कर पाता है। इसके पीछे का एक बिग रीजन है, मैं किसी दिन फुल एग्जाम्पल के साथ आपको समझाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसके टेक्निकल चार्ट एनालिसिस पर आने से पहले ये देख लेंगे कि ये अपने ऑल टाइम हाई और अपने ऑल टाइम लो से ये कितना डिफरेंस पे है। देखिए ये अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 88% डाउन हो गया मार्केट और ऑल टाइम लो से अभी भी one, one twenty nine point seven percent market up है। तो चलिए इससे अभी कोई मूवमेंट पता नहीं चलेगी। सबसे पहले हम लोग टेक्निकल चार्ट एनालिसिस वाले पार्ट पे आ जाते हैं और ये देखिए ये हमारा टॉप का रेसिस्टेंस था, बस ये टॉप के रेसिस्टेंस तक कभी सर्वाइव ही नहीं किया, तो इसी वजह से मार्केट अभी भी डाउन है। तो यहाँ पे देखिए ये एक रडार बना था रेंज, और रेंज ब्रेकआउट हो गया जो कि लगभग 5 मई के आसपास ये रेंज ब्रेकआउट होने के चांसेस थे और प्रत्येक कैंडल आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे है। और जैसे यहाँ पे रेंज ब्रेक हुआ, और देखिए मैं हमेशा कहता हूँ रेंज ब्रेक होने के बाद भी आपको कोई कंफर्म एंट्री नहीं बनानी है, कंफर्मेशन कैंडल का वेट करना। और कंफर्मेशन कैंडल भी इसके, अ, सपोर्ट के ऊपर जाके क्लोज नहीं किया, नीचे ही क्लोज रह गया, इसलिए मार्केट में एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली टेक्निकल चार्ट एनालिसिस के हिसाब से। और ये आज का कैंडल देख सकते हैं, ये एक रिकवरी कैंडल बन रही है और ये रिकवरी ले रही है, इसी वजह से मार्केट में अभी 44% के अपसाइड की मूव है। अभी भी आप कोई भी अपनी एंट्री कंफर्म नहीं करेंगे, इसके पीछे का बिग रीजन है जब तक ये अब ये सपोर्ट इसके रेसिस्टेंस की तरह वर्क कर रहा है और ये जब तक ये रेसिस्टेंस को नहीं तोड़ता तब तक समझिए अभी मार्केट के और भी अप जाने के चांसेस कम हो गए हैं। और कल बिग लॉस हुआ होगा सबको, क्योंकि देखिए मार्केट में अनएक्सपेक्टेड जब गिरावट होती है तो आपको समझ में नहीं आ पाएगा कि आपको जल्दी से करना क्या है। मोमेंट आप टेक्निकल चार्ट एनालिसिस वाले पार्ट को देख के रखेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि देखिए यहाँ से जो है सपोर्ट ब्रेक हुआ है तो मार्केट के बहुत नीचे जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए हम अपने पोजीशन को स्क्वायर अप कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने की चीज़ है, यहाँ पे देखिए आप जब तक ये अपसाइड की मूवमेंट में यहाँ जब तक ये सब रेसिस्टेंस को नहीं तोड़ता और ये सपोर्ट नहीं बनता तब तक आप हमारी नई एंट्री तो नहीं बनेगी। और पेशेंसली होल्ड कीजिए, जो ऑलरेडी मान लीजिए यहाँ से मार्केट नीचे आ गया तो मार्केट रिकवरी देगा, बट आपको थोड़ा टाइम अब लग सकता है, क्योंकि देखिए इसीलिए मैं कहता हूँ हमेशा टेक्निकल चार्ट एनालिसिस वाला पार्ट आप जरूर से ध्यान में रखें, जिससे आपको जो है लॉस के चांसेस कम हो जाते हैं। और अभी तो अनएक्सपेक्टेड गिरावट हुई है तो बहुत का पोर्टफोलियो माइनस में गया है, तो इससे कोई बिग रीजन नहीं है, कोई बात नहीं, मार्केट रिकवरी भी उतनी स्पीड से लेगा। लगभग अभी 44% के अपसाइड की मूवमेंट आपको देखने को मिल पा रही होगी यहाँ पे, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, फिर और भी कोई डाउट है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में पुट कर सकते हैं, मैं आपको इमीडिएटली रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और भी कोई कॉइन से रिगार्डिंग आपको न्यूज चाहिए तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो thank you, tata bye, take care, see you meet you again next video.